हेलो फ्रेंड्स, SAFAL STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे राजस्थान में अर्बनाइजेशन, शहरीकरण और शहरों क्षेत्रों का विकास। ये चैप्टर एग्जाम के एंगल से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, इसमें पढ़ने के लिए भी स्कोप कम है, लेकिन फिर भी जो मोटी मोटी बातें हैं वो हमें पता होनी चाहिए। तो आइए एक बार इस चैप्टर पे हल्की सी नज़र डाल के देखते हैं कि कहाँ कहाँ क्या क्या इस चैप्टर में महत्वपूर्ण है। चैप्टर ये क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है? क्योंकि शहरीकरण में कहाँ नाली बन गई, कहाँ सड़क बन गई, ये सारी चीज़ें याद नहीं रखी जा सकती और एग्जामिनर भी ये चेक नहीं करता। राजस्थान में इतने शहर हैं, आप इमेजिन कीजिए कि किस शहर में कितना डेवलपमेंट किस एरिया में हुआ, सड़कें कितनी बनी, अंदरूनी सड़कें कितनी बनी, सीवरेज सिस्टम कितना विकसित हुआ, पानी के कितने कनेक्शन लगे, ये याद करना आपका काम नहीं है। आपका जनरल नॉलेज होता है, आपसे ये कोशिश की जाती है कि जो बड़ी घटनाएँ हो रही हैं उनके बारे में आपको जानकारी हो, तो उसी स्तर पर हम लोग देखेंगे। अब एक रिपोर्ट है जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र सतत विकास रिपोर्ट। सतत विकास को हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं सस्टेन सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन की 2019 की, वो एक फैक्ट बताती है आपको, और वो फैक्ट क्या है आइए उसको देखते हैं। तो सतत विकास रिपोर्ट ये हमें बताती है कि 2007 से विश्व की आधी से अधिक आबादी शहरों में निवास कर रही है। तो आफ्टर 2007 उसके बाद से और 50 परसेंट से ज़्यादा वर्ल्ड पॉपुलेशन शहरी क्षेत्र में रहती है। ये बात हमें ये बताती है कि शहरी क्षेत्र के ऊपर प्रेशर, बोझ कितना बढ़ता जा रहा है और इस बढ़ते हुए दबाव के कारण शहरी क्षेत्र में विकास की आवश्यकताएँ भी बढ़ रही हैं। किस तरह से हमें अब शहरों में विकास करना है, और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर हम लोग 2023 तक इंतज़ार कर लें तो 2023 तक लगभग विश्व की 60 परसेंट आबादी शहरों में रहेगी। अब आप में से कुछ लोगों को यूँ लगता होगा कि शहरों में ऐसा क्या है। शहरों में एक चीज़ है जिसके लिए लोग धीरे धीरे गांव से शहरों की तरफ पलायन करते हैं, ग्रामीण एरिया धीरे धीरे संकुचित और शहरी क्षेत्र बढ़ता जा रहा है। उसका कारण है, सबसे बड़ी बात है रोजगार, एम्प्लॉयमेंट। लोग बिना एम्प्लॉयमेंट के, बिना रोजगार के तो नहीं रह सकते, रोजगार के बिना गुजारा कैसे होगा। और ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार के कोई साधन अब नहीं बचे हैं। धीरे धीरे ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार लुप्त होता जा रहा है, क्योंकि पहले रूरल एरिया में एकमात्र रोजगार का साधन या मुख्य रोजगार का साधन कृषि हुआ करता था। कृषि के अंदर भी मशीनीकरण होने की वजह से, मॉडर्नाइजेशन होने की वजह से अब श्रमिकों की आवश्यकता कम होती है और धीरे धीरे मैक्सिमम लोगों का कृषि से रुझान भी कम होता जा रहा है। इस वजह से परिवार के परिवार गांव से बाहर मूव कर जाते हैं शहरों की तरफ और शहरी क्षेत्र में आबादी का परसेंटेज बढ़ता जा रहा है। इसके साथ साथ आज के दिन जो मॉडर्न लाइफस्टाइल है, ग्रामीण क्षेत्रों में वो सारी की सारी लाइफस्टाइल के साधन नहीं मिल पाते। जैसे एग्जाम्पल के लिए कई बार रूरल एरिया के अंदर अच्छी स्कूलिंग नहीं मिल पाती, अच्छा मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता और अच्छी सुविधाएं नहीं मिल पाती, जिनकी तलाश में लोग गांव से शहरों की तरफ आ जाते हैं। तो ये हमें पता चला कि फ़िलहाल 50 परसेंट पॉपुलेशन रहती है और 60 परसेंट तक ये आगे एक्सपेक्टेशन है। अब अगर हम लोग ये देखें कि जो जीडीपी होती है, प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन के अंदर जीडीपी में सकल घरेलू उत्पाद में अगर हम लोग देखें तो शहरी क्षेत्रों का योगदान लगभग 60 परसेंट रहता है। या मान लीजिए कि आधे से ज़्यादा विश्व जीडीपी शहरी क्षेत्रों से आती है, बड़ा नेचुरल है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग सिर्फ एक कृषि है जिसकी वजह से जीडीपी में कुछ कंट्रीब्यूशन आता है। सेवा क्षेत्र ग्रामीण एरिया में होता नहीं है, उद्योग धंधे ग्रामीण क्षेत्र में इन जनरल होते नहीं है, तो इन सभी कारणों से उनका योगदान शहरी क्षेत्र में ज़्यादा और ग्रामीण क्षेत्र में कम नज़र आता है। अब कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। कुल जनसंख्या का प्रतिशत शहरी जनसंख्या, मतलब अगर राजस्थान की टोटल पॉपुलेशन 100 परसेंट मान ली जाए, इंडिया की टोटल पॉपुलेशन 100 परसेंट मान ली जाए, तो उसमें से शहरी जनसंख्या कितनी है वो हम लोगों को देखना है, अर्बन पॉपुलेशन कितनी। देखिए सबसे पहले हम लोग कंपेयर करते हैं, इंडिया को लेते हैं। भारत को अगर हम लोग ले लें तो 2001 में भारत में लगभग 27 परसेंट, twenty seven point eight one, सत्ताईस पॉइंट इक्यासी परसेंट जनसंख्या उस समय भारत में शहरी क्षेत्रों में रहती थी। और ये तो पूरे भारत का औसत हो गया। पूरे भारत के कंपैरिजन में राजस्थान को देखें तो 2001 में 23.39 परसेंट इतनी पॉपुलेशन राजस्थान की शहरी क्षेत्र में रह रही है। तो राजस्थान में शहरी क्षेत्र में पॉपुलेशन उस समय इंडिया के एवरेज से ज़्यादा था। उसके बाद हम लोग चले तो बात आ जाती है 2011 की। 2011, 10 साल के बाद 2011 में लगभग 31 परसेंट भारतीय जनसंख्या शहरों में रहती है, लेकिन राजस्थान में अब ये 24 परसेंट है। यहाँ पे हम लोग देखा जाए तो इंडिया के बिल्कुल पास में थे, 27 की कंपैरिजन में 23, लेकिन यहाँ गैप बढ़ गया, 31 परसेंट शहरी, लेकिन राजस्थान के अंदर 24 परसेंट शहरी जनसंख्या। और अगर अब हम लोग आंकड़े 2021 के देखें तो 2021 के फाइनल आंकड़े नहीं जारी हुए अभी, अनुमानित आंकड़े प्रोविजनल फिगर के हिसाब से भारत का 33 परसेंट आबादी शहरी क्षेत्र में रहता है, लेकिन राजस्थान के लिए औसत मात्र साढ़े छब्बीस परसेंट या सत्ताईस परसेंट ही है। अब हम लोग बात करते हैं कि राजस्थान की जनसंख्या को विश्लेषित करें। ये तो हो गया पूरे इंडिया का और राजस्थान का। अब राजस्थान की जनसंख्या को अगर हम लोग विश्लेषित करें तो इसमें हम लोग देखें कि 2011 में राजस्थान की कुल जनसंख्या अनुमानित 6.85 अगर हम लोग ले लें तो उसमें से पुरुषों की जनसंख्या का 3.55 और शहरी जनसंख्या कितनी थी 3.30, तो ये हो गया। अगर इसी को हम लोग 2021 में लें तो ये टोटल जनसंख्या होगी 7.93, जो शहरी क्षेत्र पुरुषों के लिए 4.08 और महिलाओं के लिए 3.85 है। अब हम कंपेयर करते हैं कि जो सेक्स रेशियो है, जेंडर रेशियो है, लिंगानुपात है, उसकी क्या स्थिति है। हम लोग ये जानते हैं कि लिंगानुपात को शहरी क्षेत्रों के लिए और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अलग अलग कैलकुलेट किया जाता है कि शहरी लिंगानुपात कितना और ग्रामीण कितना। अगर 2011 के हिसाब से देखें तो 1000 पुरुषों के पीछे 914 महिलाएं थी, तो शहरी क्षेत्र में बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग रेशियो था, कितना, 1000 पुरुषों के पीछे 914 महिलाएं। लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में लिंगानुपात उस समय और भी ज़्यादा, 1000 पुरुषों पर 933 महिलाएं हैं। तो इंपॉर्टेंट बात है कि 2011 की जनगणना के हिसाब से अगर कंपेयर किया जाए तो राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात कंपेरेटिवली बेहतर 933 है, जबकि शहरी क्षेत्र में 914, वो भी ओवरऑल ठीक है, बुरा नहीं है।
लेकिन अगर इसको जिलावार देखा जाए तो ऐसे कौन से ज़िले हैं, कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जिनमें ये लिंगानुपात सबसे ज़्यादा और ऐसे कौन से ज़िले हैं जिनमें सबसे कम है। तो अगर, और याद रखिएगा ये लिंगानुपात हम लोग सिर्फ शहरी देख रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि ओवरऑल लिंगानुपात नहीं, सिर्फ शहरी लिंगानुपात। सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात वाले जिले कौन कौन से? नंबर एक पे अगर हम लोग कंपेयर करें तो नंबर एक पे हमारा आता है टोंक। तो टोंक में सर्वाधिक लिंगानुपात है और वो भी कितना, नौ सौ पिचासी। याद रखिएगा हज़ार पुरुषों के पीछे नौ सौ पिचासी महिलाएं, टोंक नाम याद कर लीजिए। दूसरे नंबर पे आप देख सकते हैं, दूसरे नंबर पे बांसवाड़ा, उसके बाद प्रतापगढ़, डूंगरपुर और राजसमंद। आगे जाके लेकिन एक और बात है, इसमें एक विचित्र बात है, ध्यान दीजिएगा और ये विश्लेषण करने की बात है, वो क्या, आगे जाके आप पढ़ेंगे कि ये वो जिले हैं जिनमें शहरीकरण ही बहुत कम हुआ है। इसका मतलब उनमें शहरीकरण नामात्र का है, नामात्र के शहरीकरण की वजह से वो लिंगानुपात छोटे से एरिया का है, जिस वजह से अनुपात ज़्यादा आ रहा है। तो ज़्यादा लिंगानुपात तो दिख दिख रहा है लेकिन ज़्यादा शहरीकरण ही नहीं हुआ वहाँ पे। एनीवे आपको याद होना चाहिए सबसे ज़्यादा टोंक, देन बांसवाड़ा, उसके बाद में Pratapgarh, then Dungarpur and then Rajasthan. जहाँ तक मुझे याद आता है डूंगरपुर तो पूरे राजस्थान के अंदर सबसे कम शहरीकरण वाला जिला होना चाहिए। एनीवे तो याद रह गया नौ सौ पिचासी, नौ सौ चौंसठ, तिरसठ, इक्यावन और अड़तालीस। अब अगर हम लोग देखें कि ऐसे कौन से ज़िले हैं जिनमें ये लिंगानुपात, शहरी लिंगानुपात सबसे कम है, तो सबसे कम लिंगानुपात वाला ज़िला हमारे लिए है जैसलमेर। तो आप याद कर लीजिए सबसे ज़्यादा टोंक और सबसे कम जैसलमेर। जैसलमेर में कितना है, आठ सौ सात, तो आठ सौ सात ही है। अब जैसलमेर के साथ देखें तो नीचे से दूसरे नंबर पे धौलपुर, उसके बाद अलवर, गंगानगर और भरतपुर। ये ज़िले आप याद रख लीजिए न्यूनतम और अधिकतम लिंगानुपात। उसके बाद हम लोग बात करते हैं बाल लिंगानुपात। बाल लिंगानुपात का मतलब है, वो तो हमने वयस्क जनसंख्या के हिसाब से देखा, बच्चों के बीच में अगर हम लोग देखें कि उनका जेंडर रेशियो है, सेक्स रेशियो क्या है, तो दो हज़ार एक के हिसाब से शहरी क्षेत्र में ये था आठ सौ सत्तासी। इसका मतलब एक हज़ार मेल चाइल्ड के पीछे आठ सौ सत्तासी फीमेल चाइल्ड थी और ग्रामीण क्षेत्र में लिंगानुपात काफ़ी बेहतर था नौ सौ चौदह। दूसरी तरफ अगर हम लोग दो हज़ार ग्यारह में चलें तो ये आठ सौ सत्तासी से गिरा है, तो बच्चों का लिंगानुपात शहरी क्षेत्रों में गिरा है, नीचे आठ सौ चौहत्तर आ गया, सत्तासी से घट के, और ग्रामीण क्षेत्र में भी इसकी हालत काफ़ी ख़राब हुई और नौ सौ चौदह से ये आठ सौ बानवे हो गया। तो हम कह सकते हैं कि अगर बच्चों का लिंगानुपात देखा जाए तो शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्र में घट रहा है, शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र दोनों में घट रहा है दो हज़ार एक की तुलना में। उसके बाद राजस्थान में सर्वाधिक शहरी शहरी बाल लिंगानुपात वाले ज़िले, ऐसे कौन से ज़िले हैं जिनमें बाल लिंगानुपात सबसे श्रेष्ठ है? अगर उस हिसाब से देखा जाए तो सबसे पहले आता है नागौर। नागौर के अंदर सर्वाधिक लिंगानुपात है नौ सौ सात और नागौर के जस्ट बाद में बस एक बच्चे के अंतर से खड़ा हुआ है बीकानेर। तो नागौर और बीकानेर सर्वाधिक लिंगानुपात वाले ज़िले। उसके बाद में भीलवाड़ा, बारां और चूरू, ये टॉप पाँच हो गए। दूसरी तरफ हम लोग देखें कि न्यूनतम वाले, मिनिमम वाले ज़िले कौन से हैं, तो मिनिमम वालों के अंदर अव्वल दर्जे पे खड़ा हुआ है धौलपुर। धौलपुर में मात्र आठ सौ इकतालीस, तो धौलपुर, गंगानगर, दौसा, अलवर, भरतपुर, हनुमानगढ़ आठ सौ इकतालीस, बयालीस, सैंतालीस, इक्यावन और बावन, ये इनके लिंगानुपात है।
फिर हम लोग देखते हैं कि अगर साक्षरता के हिसाब से, लिटरेसी के हिसाब से देखा जाए तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में सर्वाधिक साक्षरता वाले ज़िले कौन कौन से हैं, आइए उसको भी देखते हैं। सर्वाधिक शहरी साक्षरता वाले ज़िले, सबसे पहले सर्वाधिक शहरी साक्षरता है उदयपुर में, और उदयपुर में साढ़े सत्तासी percent, eighty seven point five percent लोग साक्षर हैं। इसका मतलब वहाँ पे कम पढ़े लिखे, सॉरी बिना पढ़े लिखे इलिटरेट लोगों की संख्या नाम मात्र की है। दूसरे नंबर पे आता है बांसवाड़ा, फिर प्रतापगढ़, डूंगरपुर और अजमेर। और याद रखिएगा ये सारे वो डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पे शहरीकरण भी कम हुआ है, जिसकी वजह से अनुपात अच्छे दिख रहे हैं। ये सोचने की बात है, ये अनुपात एक्चुअल में जो सबसे बड़े शहरीकरण वाले जिले हैं उनमें अच्छा आना चाहिए, लेकिन उनमें नहीं आ रहा है। न्यूनतम शहरीकरण वाले जिलों में अच्छा आ रहा है। फिर भी आप याद कर लीजिए, ऑब्जेक्टिव टाइप में सवाल पूछ लिया जाता है कि साक्षरता के हिसाब से सर्वश्रेष्ठ जिला कौन सा है, तो हमें याद होना चाहिए कि वो उदयपुर है। और न्यूनतम के एंगल से देखें तो न्यूनतम पे आता है नागौर। नागौर हमें दो तीन जगह न्यूनतम नज़र आ गया, तो सबसे न्यूनतम साक्षरता सत्तर पॉइंट छः नागौर में है। अब हम लोग देखते हैं इसमें कि जनसंख्या के हिसाब से सबसे बड़ा जिला कौन सा, जनसंख्या नहीं शहरी जनसंख्या के हिसाब से। तो जैसे जयपुर भी आप जानते हैं कि वैसे जयपुर शहरी जनसंख्या में सबसे ऊपर आता है, लेकिन जयपुर भी दो तरह का है। जयपुर एक तो शहर है और एक जयपुर ग्रामीण भी है, तो हम जयपुर ग्रामीण को इसमें शामिल नहीं कर रहे। इसका मतलब ये जयपुर की कुल जनसंख्या नहीं कही जा सकती, ये सिर्फ जयपुर की शहरी जनसंख्या है। जयपुर की शहरी जनसंख्या तीस पॉइंट छियालीस लाख है, तो तीस पॉइंट छियालीस लाख के साथ में शहरी जनसंख्या के संदर्भ में राजस्थान में नंबर एक पे जयपुर शहर है। और जयपुर के बाद में कौन कौन से शहर आएंगे, जोधपुर, कोटा, बीकानेर और सबसे कम शहरी जनसंख्या वाला कौन सा आएगा, बांसवाड़ा। अब ये देखिए बांसवाड़ा हमें दो तीन जगह अव्वल दर्जे पे नजर आ रहा था लिंगानुपात में, इसमें उसमें, लेकिन ये तो वो जिला है जहाँ पे शहरी जनसंख्या नाम मात्र की मुट्ठी भर है। तो एनीवे आप याद कर लीजिए, सबसे बड़ी जनसंख्या जयपुर, जोधपुर, कोटा और बीकानेर, और सबसे कम है वो बांसवाड़ा में। अब आता है शहरीकरण में स्थानीय परिवर्तन। शहरीकरण में स्थानीय परिवर्तन का मतलब है गांव से शहरों की तरफ पलायन, वो कहाँ कहाँ पे कैसे हो रहा है। तो देखिए राजस्थान में सबसे ज़्यादा शहरीकृत जिले ऐसे कौन से जिनका अर्बनाइजेशन, शहरीकरण सबसे ज़्यादा हुआ है, कोटा सबसे ज़्यादा शहरीकृत है। इसका मतलब ये मान लीजिए कि ये मान लीजिए ज़िले का पूरा एरिया है और पूरे एरिया को ज़िले को हम सौ परसेंट मान लें तो इसमें से शहरी ज़िला कितना बन चुका, तो कोटा साठ परसेंट शहरी हो गया और मात्र चालीस परसेंट कोटा का भाग ही रूरल या ग्रामीण बचा है। जयपुर अभी लगभग आधा बावन परसेंट शहरी हो पाया है, इसका मतलब अभी भी जयपुर अड़तालीस परसेंट ग्रामीण है। जयपुर और कोटा को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे ज़िले वो हैं जो सभी पचास परसेंट से ज़्यादा आज भी ग्रामीण एरिया में कवर्ड हैं। जैसे बीकानेर देखिए तीसरे नंबर पे आता है, तैंतीस परसेंट शहरी है, इसका मतलब सड़सठ परसेंट आज भी ग्रामीण है। और अगर न्यूनतम में देखें तो देखिए बांसवाड़ा, बांसवाड़ा मात्र सात परसेंट ही शहरी में कन्वर्ट हुआ, बाकी सारा ग्रामीण। बाड़मेर सात परसेंट, डूंगरपुर six point three nine percent. तो ये सारे कम जनसंख्या वाले, कम शहरीकरण वाले जिले, इनमें भी कंपेयर करें तो मैंने आपको अभी बताया था कि डूंगरपुर सबसे नीचे आता है सिक्स पॉइंट थ्री नाइन। इसका मतलब आज भी चौरानवे परसेंट से ज़्यादा डूंगरपुर जो है, लगभग चौरानवे परसेंट डूंगरपुर वो आज भी ग्रामीण एरिया में ही कवर्ड है, उसमें शहर नहीं है।
पूरे अगर अखिल भारतीय स्तर से कंपेयर करें तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन करने वाले व्यक्तियों का चार प्रतिशत है। मतलब टोटल अगर देखते हैं तो यहाँ पे ये फोर परसेंट आता है इंडिया के कंपैरिजन में। इसका मतलब आता है कि कुल पलायन करने वाले लोगों में पुरुषों और महिलाओं में क्रमशः, पुरुष और महिलाओं में अगर देखें तो उनचास परसेंट पुरुष और दूसरी तरफ 59.1 परसेंट महिलाएं ये पलायन करती हैं। लेकिन इनमें कारण ढूंढा जाए कि कारण क्या है, ये ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों तरफ क्यों आ जाते हैं, तो पुरुष मैक्सिमम आते हैं काम और रोजगार के सिलसिले में, गांव छोड़ते हैं और शहर की तरफ आ जाते हैं। महिलाएं जब शिफ्ट होती हैं तो महिलाओं का मेजर कारण रहता है वैवाहिक कारण। वैवाहिक कारण का मतलब है शहर में रहने वाले लड़कों से शादियां कर दी जाती हैं, क्योंकि हर आदमी ये चाहता है कि भविष्य सुंदर हो, भविष्य अच्छा हो, जिसके लिए देखा जाता है कमाने खाने वाला लड़का चाहिए, और कमाने खाने वाला तो शहरों में मिलेगा, गाँव में रोजगार के साधन सीमित हो गए हैं, इसलिए वो विवाह कर करके शहरों में आ जाती है। और महिलाओं का जो पलायन है वो काफ़ी ज़्यादा वैवाहिक कारणों से होता है। उसके अलावा आजकल रोजगार में महिलाएं भी आगे हैं, तो वो भी एक कारण रहता है, लेकिन मेजर कारण वैवाहिक कारण है। अब राजस्थान में शहरी आवासों की स्थिति देखते हैं। आवास मतलब मकान, रेजिडेंसेस। रेजिडेंसेस के लिए अगर हम लोग देखें तो अगर कंपेयर किया जाए तो पूरे भारत में लगभग 68.4 परसेंट शहरी आवास अच्छी स्थिति में माने जाते हैं, जबकि अगर हम लोग इसी को राजस्थान में देखें तो ये 68.9 है। मतलब पूरे भारत में 68.4 और राजस्थान में 68.9 अच्छी स्थिति के घर हैं शहरों में। इसके हिसाब से देखा जाए तो राजस्थान थोड़ा सा ऊपर की तरफ हमें नज़र आता है, तो राजस्थान थोड़ा सा बेहतर परिस्थिति में है। उसके बाद अगला देखते हैं, भारत की जनगणना 2011 में घरों को तीन कैटेगरी में हम लोगों ने बांटा कि तीन प्रकार के घर होते हैं। कौन कौन सा? अच्छी स्थिति वाला घर, रहने योग्य, और तीसरा होता है जीर्ण शीर्ण, मतलब बिल्कुल ख़त्म हालात वाला घर, रहने लायक काम चलाऊ, और अच्छी स्थिति वाला घर। तो तीन कैटेगरी हैं। इन तीन कैटेगरी में देखा जाए तो देखिए, अच्छी स्थिति के घर पूरे भारत में 68 परसेंट हैं, जबकि राजस्थान में अच्छी स्थिति के घर शहरी क्षेत्र में 69, एक परसेंट ज़्यादा। रहने योग्य घर राजस्थान में और भारत में दोनों में बराबर 29 परसेंट है। जीर्ण शीर्ण घरों की संख्या भारत में ज़्यादा है, तीन परसेंट है, जबकि राजस्थान में जीर्ण शीर्ण घर दो परसेंट ही हैं। इसीलिए यहाँ से एक परसेंट निकल के ऊपर की साइड शिफ्ट हो गया, तो यहाँ से एक परसेंट माइनस हुआ और एक परसेंट ऊपर शिफ्ट हो गया। तो ये बताता है कि शहरी क्षेत्र में आवासों की स्थिति क्या है। अब हम लोग पढ़ें कि राजस्थान में शहरी विकास के लिए क्या काम हो रहा है। तो देखिए, राजस्थान में शहरी विकास में तीन विकास प्राधिकरण पहले थे। इसके साथ में अगर आपने बजट की क्लासेस देखी हैं या बजट पढ़ा है तो बजट में नए विकास प्राधिकरण बनाने की भी बात की गई है, लेकिन फिलहाल क्योंकि हम सर्वे पढ़ रहे हैं इसलिए हम नई बात नहीं, पुरानी बात ही करेंगे फिलहाल। तो तीन विकास प्राधिकरण जयपुर, अजमेर और जोधपुर है। इसके अलावा प्रस्तावित जो बजट में हुए वो नए हैं।
इसके अलावा चौदह शहरी न्यास ट्रस्ट हैं चौदह, जिनमें से अलवर, आबू, बाड़मेर, भरतपुर, भीलवाड़ा, बीकानेर, चित्तौड़गढ़, जैसलमेर, पाली, कोटा, उदयपुर, श्रीगंगानगर, सीकर और सवाई माधोपुर। तो अभी तक पिछले साल तक चौदह हमारे पास में शहरी ट्रस्ट और इसके साथ में तीन विकास प्राधिकरण थे, जिसमें से कोटा वगैरह इन सब में विकास प्राधिकरण बनाना नया प्रस्तावित हुआ है। उसके बाद हम आगे चलते हैं। इसके साथ साथ गवर्नमेंट एक अभियान चलाती है जिसका नाम है प्रशासन गांव के संग। तो वैसे ही उसी की तर्ज पे एक और प्रोग्राम चलाया जा रहा है जिसका नाम है प्रशासन शहरों के संग। प्रशासन गांव के संग में क्या होता है, ग्रामीण जनसंख्या की जो छोटे मोटे विवाद हैं, छोटी मोटी उनकी शिकायतें अधूरी हैं, उनको सुनने के लिए प्रशासन पूरा अपना अमला लेके गांव ही पहुंच जाता है और वहीं पे स्थानीय लेवल पे उनकी शिकायतें निपटा दी जाती हैं। यहाँ पे भी कुछ वैसा ही है, लेकिन ये ग्रामीण क्षेत्र नहीं शहरी क्षेत्र में है। तो जो लास्ट व्यक्ति शहर में बैठा है उस तक प्रशासन पहुंच जाए, इसके उद्देश्य से ये किया जाता है। छोटी मोटी समस्याएं उसकी निपटा दी जाती हैं। शहरी क्षेत्रों के अंदर सबसे बड़ा प्रोजेक्ट आज के दिन कोई है तो वो है मेट्रो। और आप जानते हैं कि राजस्थान में मेट्रो संबंधी काम Rajasthan metro rail corporation, sorry Jaipur metro rail corporation करता है। तो Jaipur metro rail corporation basically metro सेवा का संचालन उन्होंने सबसे पहले तीन जून 2015 से शुरू किया और उसका नाम था फेज़ वन ए। और वो कहाँ से कहाँ तक हुआ, मानसरोवर से लेके चांदपोल तक, जो सक्सेसफुली चल रहा है। तो मानसरोवर से चांदपोल तक की कनेक्टिविटी फेज़ वन ए तीन जून 2015 से। उसके बाद phase one B, phase one B जो पहले फेज़ में ही बी चलाया गया वो है चांदपोल से बड़ी चौपड़। तो चांदपोल से बड़ी चौपड़ है जिसके अंदर छोटी चौपड़ और बड़ी चौपड़ दो स्टेशन पूरी तरह अंडरग्राउंड बेसिस पे बनाए गए हैं। ये सामान्य जानकारी आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि दो अंडरग्राउंड स्टेशन कौन से हैं, छोटी चौपड़ और बड़ी चौपड़। उसके बाद अगला है फेज़ वन सी, ये जाएगा बड़ी चौपड़ से ट्रांसपोर्ट नगर। और उसके बाद में है फेज़ टू सीतापुरा से अम्बाबाड़ी। तो ये सारे के सारे मेट्रो प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें से कुछ एक एक्टिव हो गए हैं, किसी पे काम चल रहा है। राजस्थान के अंदर जितने भी नए कंस्ट्रक्शंस होते हैं उन कंस्ट्रक्शंस के अंदर नियमों के हिसाब से कंस्ट्रक्शन हो। बिल्डर लोग क्या करते हैं, नियमों को ताक पे रख के बुकिंग तो ले लेते हैं, लेकिन लोगों को बाद में समय से घरों की डिलीवरी और ये सब चीज़ें नहीं दी जाती हैं। उनको समय से निपटाया जा सके और उनके लिए पहले से तय मानक हों, ज़मीनों का दुरुपयोग ना करें, प्रॉपर वेंटिलेशन वगैरह बिल्डिंग में छोड़ें, सेफ्टी मेजर्स यूज़ करें, इन सब चीज़ों के लिए राजस्थान में एक अथॉरिटी बनी हुई है जिसका नाम है Rajasthan real estate regulatory authority, जिसको हम शॉर्ट में बोल देते हैं रेरा। तो रेरा नाम से एक अथॉरिटी बनी और real estate regulation development act 2016 Bharat सरकार ने पास किया था एक मई 2016 को, और उसको हम लोगों ने यहाँ पे राजस्थान में लागू किया। और उसी के अधीन हम लोगों ने रा, राजस्थान में, ये देखिए वो वाला एक मई 2016 का था, एक मई 2017 को राजस्थान के अंदर हम लोगों ने इसके बेसिस में रियल एस्टेट रूल्स बनाए, उन्हीं के अधीन हमने रेरा बना रखी है। और उस रेरा के अंदर हम लोग ये व्यवस्था करते हैं कि सारा काम पारदर्शी तरीके से हो। इसके लिए हम लोग कोशिश ये करते हैं कि जो प्रमोटर, रियल एस्टेट एजेंट, उनको अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है तो उनको अपना पंजीकरण कराना है तो ऑनलाइन आवेदन करें रेरा के पास, अपने प्रोजेक्ट को रजिस्टर कराना होता है। आज के दिन अगर कोई प्रोजेक्ट रेरा में रजिस्टर्ड नहीं है और आप उसमें घर या प्रॉपर्टी बुक कराते हैं तो वो रिस्क पे है, आपका खतरा है, वो कभी भी उसको इलीगल डिक्लेयर किया जा सकता है। इसके लिए रेरा ने एक वेबसाइट बना रखी है जिसका नाम है RERA dot Rajasthan dot G O V dot in, RERA dot Rajasthan dot G O V dot in. और इसके साथ साथ उन्होंने एक ट्रिब्यूनल भी बना रखा है। ट्रिब्यूनल का मतलब है अगर इस संबंध में कोई विवाद हो जाता है, बिल्डर से कोई विवाद हो जाता है, प्रमोटर से विवाद हो जाता है, एजेंट से कोई विवाद हो जाता है, तो उसकी सुनवाई भी वहाँ पे हो सकती है और सबके लिए ऑनलाइन आवेदन होते हैं। इसके अलावा शहरी क्षेत्र में एक संस्था और भी बेहद इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है राजस्थान हाउसिंग बोर्ड, राजस्थान आवासीय आवासन मंडल आर एच बी। शहरी क्षेत्र में लोगों की आवासीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए 1970 में, 1970 में राजस्थान हाउसिंग बोर्ड की स्थापना की थी। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड शहरी क्षेत्रों के अंदर ज़मीन आइडेंटिफाई करके उस ज़मीन को अधिग्रहण करता है, उसके ऊपर अपार्टमेंट बनाता है और अपार्टमेंट बना के पब्लिक को कॉस्ट इफेक्टिव सस्ते रेट पे उपलब्ध कराने की कोशिश करता है, जिसको हम लोग जानते हैं कि आर एच बी के अपार्टमेंट्स, आर एच बी की कॉलोनी के नाम से बोला जाता है। लगभग राजस्थान के कई शहरों के अंदर ये कार्यरत है, जयपुर में तो काफ़ी देखने को मिलता है। अब इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें है कि राजस्थान राज्य में केवल सात शहरों से इन्होंने प्रारंभ किया था और इक्यावन वर्षों के दौरान पिछले पचास साल से ज़्यादा इनको हो गए, अब ये सड़सठ शहरों तक विस्तृत है। मतलब राजस्थान के अलग अलग सड़सठ शहरों के अंदर, सिटीज़ के अंदर राजस्थान हाउसिंग बोर्ड के प्रोजेक्ट या तो हो गए हैं या कुछ चल रहे हैं। कुछ एक राजस्थान गवर्नमेंट की ये इसके राजस्थान हाउसिंग बोर्ड के प्रोजेक्ट्स हैं, जस्ट मैं नाम बताऊंगा इनको, आपको एग्जाम के एंगल से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इन्होंने एक स्कीम चला रखी है जिसका नाम है अपनी दुकान अपना व्यवसाय। इसका मतलब जो बिजनेसमैन लोग होते हैं वो किराए की दुकान लेके उस पर बिजनेस करते हैं जिससे उन्हें घाटा होता है। तो गवर्नमेंट ने उनको स्मॉल इंस्टॉलमेंट्स में छोटी छोटी किश्तों के अंदर घर देने की स्कीम, मकान, दुकान देने की स्कीम बना रखी है, अपनी दुकान अपना व्यवसाय। अगर व्यवसाय आपका है तो दुकान भी आप खरीद सकते हैं, इस तरह का। इसके अलावा एक बहुत ही हाइप्ड प्रोजेक्ट है जिसके बारे में बेहद चर्चा होती है, जिसका नाम है कोचिंग हब। कोचिंग क्लासेस आज के दिन एक तरह से मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम में सारी चीज़ों को देखते हुए नेसेसिटी हो गई है। अब कोचिंग क्लासेस पूरे शहरों में इधर उधर स्कैटर्ड हैं, जगह जगह फैली हुई हैं, और जयपुर जैसे शहर में तो पूरे शहर में कोचिंग्स फैली हुई हैं, जिसकी वजह से कई बार अव्यवस्थाएं भी देखने को मिलती हैं, ट्रैफिक जाम और कई समस्याएं आती हैं। तो उन सब के लिए, और कोचिंग क्लासेस जहाँ पे जाती हैं उनको कुछ बेसिक सुविधाएँ भी चाहिए, सुरक्षा मानक भी चाहिए, लाइब्रेरी भी चाहिए, कोचिंग जहाँ पे जाएंगी वहाँ पे हॉस्टल्स भी चाहिए। तो शहरी क्षेत्र के बीचों बीच ये सब नया विकसित करना पॉसिबल है नहीं, और शहरों के बीचों बीच ऐसा एरिया होता नहीं। इसके लिए गवर्नमेंट ने प्रताप नगर के अंदर एक एरिया आइडेंटिफाई करके वहाँ पे कोचिंग हब डेवलप करने का प्लान बनाया। इस कोचिंग हब के अंदर वो सारी सुविधाएं विकसित की जा रही हैं जो एक कोचिंग क्लास या उससे जुड़ी हुई चीज़ों के लिए चाहिए। तो कहाँ पे है ये?
प्रतापनगर सांगानेर योजना में पन्ना धाय सर्कल के पास में वृहद कोचिंग हब विकसित किया जा रहा है। और उस वृहद कोचिंग हब में क्या क्या चीज़ें अगर आप लोग देखेंगे तो एक तो सेंट्रलाइज लाइब्रेरी, केंद्रीकृत पुस्तकालय, एक साइबर लैब, मनोरंजन केंद्र, gym, health club, food court, restaurant, ये सारी सुविधाएं वहाँ पे है। इसके साथ साथ छात्र और छात्राओं के लिए और साथ में शिक्षकों के लिए, टीचर्स के लिए अलग अलग हॉस्टल, ये टीचर्स हॉस्टल है, गर्ल्स हॉस्टल है, बॉयज़ हॉस्टल है, इस तरह की सुविधाएं वहाँ पे विकसित की जा रही हैं। सपना और नाम तो बहुत बड़ा है, बाकी आगे धरातल पे कितना कन्वर्ट होता है ये देखने का है। जहाँ तक मुझे ख्याल है अभी तक वहाँ पे कोचिंग इंस्टीट्यूट गए नहीं है या अभी तक डिलीवरी भी वहाँ पे मिली नहीं होगी। उसके बाद मुख्यमंत्री शिक्षक आवास योजना एक चलाई गई और ऐसे ही मुख्यमंत्री प्रहरी आवास योजना चलाई गई। ये क्या है, जो शिक्षक वर्ग है, second grade, third grade, first grade teachers हैं, उन लोगों को शहरों में अपना घर मिल सके इसके लिए एक ये स्कीम चलाई गई जिसका नाम शिक्षक आवास योजना है। इस योजना में बाकी लोग अप्लाई कर ही नहीं सकते, सिर्फ शिक्षकों के लिए ही था, तो जिसकी वजह से उनको घर मिलने के चांसेस ज़्यादा होंगे। ठीक ऐसे ही जो सुरक्षाकर्मी हैं, जो पुलिस में हैं, उन लोगों के लिए एक योजना लाई गई जिसका नाम रखा गया मुख्यमंत्री प्रहरी आवास योजना। तो जो प्रहरी हैं, सुरक्षा बल हैं, पुलिस वाले हैं, वो यहाँ पे घरों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको सस्ती दर पे घर मिल जाता है, सुविधाजनक घर उनको प्रदान कर दिया जाए, ऐसी कोशिश की जाती है। इसके बाद में अगर हम लोग आगे चलें, ये आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि भूखंड का आकार क्या है और कितने घर बनेंगे उसमें। अगला है महात्मा गांधी संबल आवासीय योजना। महात्मा गांधी संबल आवासीय योजना बेसिकली नाम संबल है, ये जो वीकर सेक्शन होता है, आर्थिक रूप से कम सक्षम क्षेत्र होता है, उनके लिए है। ठीक ऐसे ही एक और है S I S residency. S I S residency भी जयपुर के प्रतापनगर में बन रही है। आप यूँ मान लीजिए कि आज के दिन जो मेजोरिटी लैंड है हाउसिंग बोर्ड के पास, वो मेजोरिटी प्रतापनगर की साइड है, तो उनके नए प्रोजेक्ट लगभग वहीं पे ही होता है। और इसके अंदर हम लोग आगे चले, अगला है राजकीय विधिक सेवाओं की अत्यधिक मांग पर विचार करते हुए उपरोक्त योजना से सटे हुए भूखंड पर विभिन्न राज्य स्तरीय सेवाओं के अधिकारियों के लिए एसएस रेजिडेंसी। एसएस का मतलब होता है स्टेट सर्विसेज, तो जो राज्य स्तर के अधिकारी हैं उनके लिए भी एक बहुमंजिला आवास वहाँ पे विकसित किया जा रहा है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है मानसरोवर जयपुर में सिटी पार्क। ये सिटी पार्क क्या है, मानसरोवर जयपुर के अंदर एक बड़ा पार्क विकसित किया जा रहा है जो राजस्थान का ही नहीं पूरे एशिया का सबसे बड़ा पार्क होगा, इस तरह का वहाँ पे बात की जा रही है। और लगभग बावन एकड़ की भूमि पर इसका कार्य भी शुरू हो गया है और ये सबसे बड़ा पार्क होगा ऐसा बोला जा रहा है। इसके साथ साथ एक और नई चीज़ हमने विकसित करनी शुरू की जिसका नाम है जयपुर चौपाटी। जयपुर चौपाटी बेसिकली एक ऐसा हब है जहाँ पे जाके आप खाना वाना खा सकते हैं, अलग अलग टाइप के कुजीन या वहाँ पे खाने सब चीज़ें अवेलेबल होती हैं। थोड़ा वहाँ पे एंटरटेनमेंट का साधन भी होता है, तो फैमिलीज़ वहाँ पे आउटिंग कर सकती हैं, जिसमें दस्तकार नगर, नायला, मानसरोवर, प्रताप नगर, इन सब के अंदर इसका काम पूरा हो चुका है। कुछ एक प्रताप नगर के सब तो ऑपरेशनल भी हो चुके, चालू हो चुके हैं। उसके साथ साथ तिब्बती शरणार्थी, आप सभी जानते हैं कि तिब्बती शरणार्थी हर सर्दियों के अंदर तिब्बत मार्केट के नाम से बाज़ार लगाते हैं और उस शरणार्थी बाज़ार के अंदर उन्हीं कपड़े, स्वेटर्स, ये सब चीज़ें बेची जाती हैं। जब ये सारी चीज़ें वो सेल करते हैं तो उसके लिए उनको टेम्परेरी स्पेस, जैसे अमरूदों का बाग हो गया या मानसरोवर में वीटी रोड के आसपास की एरिया हो गया, वहाँ पे टेम्परेरी उनको जगह अलॉट की जाती थी जिसमें बहुत डिफ़िकल्टी आती थी। वहीं पे मानसरोवर के अंदर ही झूलेलाल मार्केट के नाम से एक मार्केट पहले विकसित किया गया था जिसमें कोई भी शॉप अभी तक सेल नहीं हो पाई थी और वो खाली ही पड़ा था, उजाड़ पड़ा था, टूट फूट हो रही थी। तो गवर्नमेंट ने एक नया स्टेप लेते हुए उस झूलेलाल मार्केट को तिब्बत शरणार्थियों को अलॉट कर दिया और उनको पाँच लाख सात लाख की सस्ती रेट के ऊपर दुकानें उपलब्ध करा दी गई, जिससे उनको अपने व्यापार के लिए परमानेंट स्थान मिल गया और टेम्प्रेरी एडजस्टमेंट की ज़रूरत अब नहीं है। ठीक ऐसे ही आवासन मंडल जो काम करता है उसमें गुणवत्ता रहे, इसके लिए सजग के नाम से एक मोबाइल ऐप बना हुआ है। तो कोई भी अगर गुणवत्ता को लेकर शिकायत है तो सजग ऐप से आप शिकायत कर सकते हैं। इसके अलावा R H B green, Rajasthan housing board green के नाम से भी एक एप्लीकेशन बना हुआ है जिसके माध्यम से नए पेड़ वगैरह लगाना, वृक्षारोपण, इन सब के संबंध में काम किया जाता है। इसके अलावा आर एच बी आवास नाम से भी एप्लीकेशन बना हुआ है। ऑनलाइन का ज़माना है तो इस ऐप का बेसिक पर्पज़ ये है कि हम ये कोशिश करते हैं इसके माध्यम से सर्वे करके पता लगाना कि कितने मकानों की रिक्वायरमेंट है। एक बहुत लैंडमार्क काम किया जा रहा है जिसका नाम है constitutional club of Jaipur. Constitutional club क्या है? दिल्ली में भी ये ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब बना हुआ है जिसके अंदर एंटरटेनमेंट, लाइब्रेरी, जिम, ये सारी सुविधाएं हैं और बेसिकली वहाँ पे ये सांसदों के लिए है। तो ठीक वैसे ही विधानसभा सदस्यों के लिए भी कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब जयपुर में विकसित किया जाएगा। अभी बना नहीं है, बनाना प्रस्तावित है और राजस्थान हाउसिंग बोर्ड ही इसको बनाने का काम करेगा। इसके साथ साथ जगह जगह राजस्थान के अंदर ओपन एयर जिम स्थापित किए जा रहे हैं। आरएचबी की योजनाओं में तो होंगे ही। ओपन एयर जिम का मतलब है खुले में एक्सरसाइज की इक्विपमेंट लगा दिए जाते हैं जिससे लोग खुली हवा का और एक्सरसाइज का दोनों का आनंद एक साथ उठा सकते हैं। इसके अलावा राजस्थान हाउसिंग बोर्ड को स्कॉच अवार्ड, गोल्ड श्रेणी का अवार्ड, ये कुछ अवार्ड मिले हैं जिनको कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने की बात नहीं है। इसके बाद अगली बात आती है नगर नियोजन विभाग। शहरी क्षेत्र से जुड़ा हुआ एक और प्लानिंग डिपार्टमेंट है। प्लानिंग डिपार्टमेंट का मुख्य काम होता है शहरों के मास्टर प्लान बनाना, सेक्टर प्लान बनाना और अन्य संबंधी प्लान बनाना। उस प्लान में ये बताते हैं कि कहाँ पे शैक्षणिक भूमि कहाँ होगी, नालियाँ कहाँ से निकलेंगी, ड्रेनेज सिस्टम क्या होगा, सीवरेज सिस्टम क्या होगा, चौड़ाई सड़कों की क्या होगी, वो सब। तो लगभग सभी शहरों के लिए 20-20 वर्ष की प्लान बनाए जाते हैं। उन प्लानों में नॉर्मली मॉडिफिकेशन नहीं किया जाता और ये सारा का सारा अभी हो रहा है काम। इसमें भी आपको याद करने की ज़रूरत ऐसा सच नहीं पड़ेगी कि कौन कौन से एरिया के लिए मास्टर प्लान बन गया और कहाँ कहाँ का अभी बाकी है। इसके अलावा दीनदयाल अंत्योदय योजना में शहरी आजीविका मिशन चलाया जा रहा है। शहरी आजीविका मिशन में भी बहुत कुछ याद करने के लिए ज़रूरी आपको नहीं है। जो कमज़ोर क्षेत्र के लोग हैं, मतलब आर्थिक रूप से कमज़ोर है, उनके लिए उनके आजीविका विकास का काम किया जाता है, जिसमें मुख्य रूप से क्षमता विकास या उनका प्रशिक्षण, समाज से उनका जुड़ाव, कौशल के लिए प्रशिक्षण देना, स्वरोजगार के लिए प्रेरित करना और सड़कों के ऊपर जो वेंडर, स्ट्रीट वेंडर होते हैं उनकी सहायता करना, ये सभी चीज़ें उसके अंदर शामिल हैं। शहरी क्षेत्र के बेघर लोगों के लिए घर, ये सब कुछ। उसके बाद में अगला आता है शहरी जन सहभागी योजना। जन सहभागी योजना के अंदर कुछ पैसे सरकार देती है और कुछ पैसे जो हैं वो जनता से एकत्र किए जाते हैं, जिसमें शहरी क्षेत्र में जरूरी सुविधाएं जैसे कि स्वच्छता, जन स्वास्थ्य, जल भंडारण, सड़क, विद्यालय, अस्पताल, ऑफिस, इनके निर्माण के लिए जनता से पैसे इकट्ठे किए जाते हैं। कुछ पैसे सरकार लगाती है। कब्रिस्तान, शमशान भूमि, इनकी चार दीवारी, ये सब काम इसमें जन सहभागिता से किए जाते हैं। इसके बाद एक और योजना चल रही है जिसका नाम है छोटे और मध्यम कस्बों में शहरी आधारभूत ढांचे के विकास की योजना। आधारभूत ढांचे से जुड़ी हुई चीज़ें कौन सी होती हैं वो सब हम जानते हैं, लेकिन इसमें जो टारगेट है वो सिर्फ छोटे शहर है, बड़े शहर नहीं है। ऐसे ही एक योजना पहले से चलती आ रही है जिसका नाम है राजीव आवास योजना। राजीव आवास योजना बेसिकली हम ये प्लान करते हैं कि जो शहर हैं उनको स्लम फ्री बनाएंगे, झुग्गी बस्ती से मुक्त शहर का विकास करेंगे। इसके लिए कुछ आवास बना दिए जाते हैं, झुग्गी बस्ती के लोगों को वहाँ शिफ्ट किया जाता है, जिनको हम राजीव आवास बोलते हैं, जिस पे काम तेज़ी से हो रहा है। इसके साथ साथ राजस्थान अर्बन डेवलपमेंट फंड नाम से एक फंड बना दिया गया है, जिस फंड के अंदर जो भी पैसे होंगे वो अनुदान के रूप से वहाँ पे पैसे आते हैं और उस अनुदान की सहायता से शहरी क्षेत्र के विकास का काम किया जाता है। एक मेजर प्रोजेक्ट है smart cities mission. Smart city mission Rajasthan सरकार का नहीं, ये भारत सरकार का मिशन है, लेकिन अभी बजट जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि राजस्थान सरकार ने भी अपने दम पे भी कुछ और शहरों को स्मार्ट बनाने का निर्णय लिया है। ये तो भारत सरकार की योजना। इसके अंदर पाँच वर्ष की अवधि में सौ शहरों को स्मार्ट बनाया जाना है और उनमें हर तरह की स्मार्टनेस के प्रयास किए जाते हैं, जिसमें राजस्थान के भी शहर चार, जयपुर, उदयपुर, कोटा और अजमेर, ये सम्मिलित हैं, जिनको स्मार्ट शहरों की सूची में हम लोग काम करने के लिए हमने शामिल किया है। ठीक ऐसे ही एक और योजना है केंद्र सरकार की जिसका नाम है अर्बन अमृत योजना। अमृत योजना का पूरा नाम Atal mission for rejuvenation and urban transformation योजना, जिसके अंदर नागरिकों को बेहतर सुविधाएं जैसे कि नालियां, परिवहन क्षेत्र की सुविधाएं, सीवरेज की सुविधाएं, इन सब के लिए काम हो रहा है। राजस्थान में भी ये काम ज़ोरों शोरों से चालू है। एलईडी लाइट परियोजना चल रही है। स्ट्रीट लाइट्स को एलईडी लाइट से कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिससे बिजली का बिल कम आए और लाइट्स की व्यवस्था हर उस जगह पहुंच जाए जहां पे बिजली की कनेक्टिविटी नहीं भी है। जिस तरह से स्वच्छ भारत मिशन चल रहा है उसको शहरी और ग्रामीण में डिवाइड करके और 2.0 के नाम से वो भी चलाया जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना, ये बेसिकली राजस्थान की योजना है ही नहीं, भारत सरकार की योजना है, जिसमें तीन लाख से लेके छः लाख रुपए तक की जिनकी आय होती है उनको अल्प आय वर्ग वाला बोला जाता है, तीन से कम वालों को कमज़ोर आय वर्ग बोला जाता है, उनको सस्ती दर पे घर उपलब्ध करवाया जाता है। इसके साथ साथ एक नया ट्रांसपोर्ट डेवलपमेंट फंड बनाया गया जिसकी सहायता से जो ट्रांसपोर्टेशन है, ट्रांसपोर्टेशन को हम लोग थोड़ा सा बेहतर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा राजस्थान का जो स्वायत्त शासन विभाग है उसने भी कुछ काम कर रखे हैं, जैसे कि प्रशासन शहरों के संग हम लोग जानते हैं। इसके अलावा इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि पचास हज़ार रुपये तक का क्रेडिट कार्ड दे दिया जाता है स्ट्रीट वेंडर्स को, जिसको उन्हें ब्याज मुक्त ऋण के रूप में देखा जा सकता है। और शहरी जलापूर्ति को सुधारने के लिए भी और कोशिश की जा रही है कि हर गांव हर शहर तक जो लैंड एरिया है उसके थ्रू पाइपलाइन से अच्छा पेयजल पहुंचाया जा सके। तो ये बेसिकली राजस्थान के शहरी क्षेत्र का कंप्लीट एक ओवरव्यू है, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती नहीं। लिंगानुपात, शहरी जनसंख्या, पलायन, ये तीन चार चीज़ें आप पढ़ लें तो आपके लिए काफ़ी है। आज के सेशन को हम लोग यहीं कंक्लूड करेंगे। आज के सेशन में इतना ही। हम लोग मिलेंगे आपके साथ एक और चैप्टर, एक और नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए keep learning, keep enjoying. Thank you.